जब कोई बात बिगड़ जाए, जब कोई मुश्किल हो जाए, तुम देरा साथ में साब, बाबुलाल, मुश्किल में कोई साथ नहीं देता है कभी, खुद ही खुद के लिए तैयारी करनी पड़ती है, रिटार्मेंट के बाद में क्या, कुछ सोचा है कभी अरे साब, भागवान है न, वो सब को संभाल लेगा राजु भाईया, एक मिनट भी लेट नहीं करते वो आब हाँ साब काम करने के लिए तो बैठे है, खूब काम करना है, खूब कमाना है अभी तो ठीक है, पर बुडापे में ऐसे मजदूरी करोगे चचा, जब तक हाथ प्यार चलेंगे, जिन्देगी चलेगी, देखा जाएगा सविता, जी मैडम, मैं सोच रही थी, कि तुम अपने ओल्ड एज के लिए कुछ सेविंग्स क्यों नहीं कर लेती मुझे तेरी चिन्ता हो रही है, 15-20 साल के बाद तुम अकेली होगी, तब ले, अकेली क्यों, यह है न मेरा लाल, यह बनेगा मेरी बुडापे की लाठी सविता, तुम बहुत भोली हो क्या मेडम, जैप मैं पैसा तो है नहीं, और हम इस मार्ट होकर भी क्या कर लेए ओके, मैं समझाती हूँ बावुलाल, मैं तुम्हें एक आईडिया देता हूँ महीने के 200 रुपे दे सकते हो 100 रुपे दे सकते हो न महीने का हाँ, पर क्यों साब, तुम्हारे रिटार्मेंट के लिए, ताकि जब शरीर साथ न दे, तब भी तुम्हें किसी के सामने हाथ न पहलाना पूरा, पेंशन समझती हो, साथ साल की उम्र के बाद, तीन हजार रुपे महीने के मिलेंगे, वो भी घर बैठे, बिना कुछ किये, त तीन हजार रुपे? तीन हजार? अरे नहीं, क्या मजा कर रहा हो साथ? ये तो ना मुम्किन है, भारत सरकार ने ना मुम्किन से ना हटा दिया है, अब सब मुम्किन है, पर कैसे? प्रथान मंत्री श्रम योगी मांधन योजना से, जिसमें आपको नजदी की कॉमन सर्विस स कर आधार कार्ड और अपनी पास्बुक दिखानी है, और बायोमेट्रिक रेजिस्टर कराना है, फिर तुम्हारा बुड़ापा एकदम सुरक्षित, पर मैडम हम मजदूर के लिए इतना सोचा किसने? हमारे देश में अन और्गनाइड लेवर के संक्या करीब करीब 40-42 करोड है, उनके लिए प्रदान, मंत्री, स्रम, योगी, मांधन योजना, उनके जीवन के उतरार्द, सांस वर्ष की आयू के बाद की जिन्दकी के लिए बहुत बड़ा संबल होगी, बुढ़ा पे में रोज मरा की जिन्दकी गुजारने के लिए पैंशन भी मिला करेगा। प्रदान मंत्री, श्रम, योगी, मानधन योजना, जिनकी महनत देश का आधार, उनकी पेंशन का सपना साकार.